Hi guys, welcome to the fresh video. अभी सामने हमारा ये जो गाड़ी देख रहे हो आप, ये है tata Curvv. पर Curvv का जो है नॉर्मल वेरिएंट नहीं है भाई, ये है बेस वेरिएंट। हाँ बेस वेरिएंट, पर हाँ वो वाला बेस नहीं जो 10 लाख में मिल रहा है भाई, ये है Accomplished का बेस वेरिएंट। और आज के वीडियो में बात करेंगे यही Accomplished वेरिएंट के बारे में। मैं हूं देव, आप देख रहे हैं everything else। तो चलिए इसका वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब जो है फ्रंट एंड के बारे में बात करते हैं। स्टार्टिंग में फ्रंट एंड जो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। Curvv का फ्रंट एंड देखेंगे ना, काफ़ी ज़्यादा लग्जरियस देखने में लगता है। हाँ, बहुत लोग कहेंगे कि इसका फ्रंट एंड जो है नेक्सॉन से, सफारी से या फिर हैरियर से मैच हो रहा है। देखिए सिमिलैरिटीज़ है, डिज़ाइन लैंग्वेज है जो सिमिलर किया गया है, पर बहुत सारा चीज़ अलग भी आपको देखने को मिलेगा। तो क्या-क्या दिया गया है इसके बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो आ जाइए पास दिखा देते हैं। पहले जो है आपको यहाँ से यहाँ तक जो है भाई कनेक्टेड डीआरएल देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा शानदार लग रहा है। और यही डीआरएल जो है आपके इंडिकेटर भी कन्वर्ट होने वाला है, पर पूरा नहीं, सिर्फ ये जो हिस्सा है यही आपका इंडिकेटर बनने वाला है। सामने ये जो लाइट देख रहे हैं ये एलईडी लाइट है और ये आपका प्रोजेक्टर देखने को मिल रहा है। हाई बीम लो बीम इसी से काम हो जाएगा। पर नीचे देखेंगे भाई यहाँ पे आपको दो पॉट देखने में आ रहा है, ये इसका फॉग लैम्प दिया गया है। पर हर एक लाइट जो भी आपको देखने में आ रहा है वो ही एलईडी दिया गया है। यहाँ पे कहीं पे भी हेलोजन का इस्तेमाल नहीं किया गया, जो बहुत अच्छा चीज़ है। साथ ही में यहाँ पे आपको दो फ्रंट पार्किंग सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। मतलब इस बीस्ट को अगर आपको पार्क करना है टाइट स्पॉट पे, तो ये पार्किंग सेंसर आपका बहुत हद तक मदद करने वाला है। पर यहीं तक चीज़ें सीमित नहीं है। आ जाइए पास, यहाँ पे आपको जो है एक कैमरा भी देखने को मिल रहा है, तो और ज़्यादा सहूलियत के लिए काफ़ी अच्छा है। सामने का लुक जैसे मैंने बताया था काफ़ी ज़्यादा शानदार है। अब अलग चीज़ क्या है, देखिए ये जो ग्रिल देख रहे हैं ना, ये डिज़ाइन ये Curvv के लिए खास दिया गया है, जिससे ये नेक्सॉन हो, सफारी हो या फिर हैरियर से अलग बनाता है ये फ्रंट का ये वाला हिस्सा, तो ये अलग दिया गया है। साथ ही में नया टाटा का टू डी लोगो भी आपको देखने को मिल जाएगा जो यहाँ पे दिया गया है। कुल मिला के फ्रंट एंड का जो लुक है एक बार आप देख लो, काफी ज्यादा शानदार है। अब जो है हम आ जाते हैं व्हील पे। व्हील क्या दिया गया उसके बारे में ही बात कर लेते हैं। अब देखिए गाड़ी जो है ये गाड़ी एसयूवी नहीं है, ना ही ये सीडान है, ये क्रॉसओवर डिजाइन किया गया है, इसलिए इसे जो कूपे एसयूवी कहा जा रहा है। अब उसके हिसाब से यहाँ पे आपको जो है क्लैडिंग देखने को मिलेगा, पूरा गाड़ी पे ही क्लैडिंग रन कर रहा है, काफी ज्यादा अच्छा है। पर एक चीज का मैं शिकायत है कि ये जो क्लैडिंग है ये पियानो ब्लैक में दिया गया है, तो इसको मेंटेन करके ये शाइन रखने में थोड़ा सा आपको दिक्कत बिल्कुल होने वाला है। अब व्हील पे आ जाता है, देखिए यहाँ पे हमें जो है एक अच्छा खासा 18 इंच का व्हील देखने को मिलेगा। इसका प्रोफाइल का बात करें तो 55 प्रोफाइल का टायर दिया गया है, 215 सेक्शन का, तो काफी ज्यादा वाइड टायर है और काफी ज्यादा चंकी भी देखने को आ रहा है। तो एलॉय डिजाइन दिया गया है, इसको जो है एरो डिजाइन के जहां बोला जा रहा है। अब जहां तक एरो डिजाइन का बात है वो ईवी में ज्यादा अच्छा लगता है, यहाँ पे एरो डिजाइन का काम कितना है पता नहीं, पर हाँ देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो और क्या दिया गया, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि आउटसाइड रेवो मिरर के ऊपर भी पियानो ब्लैक एलिमेंट देखने को मिल रहा है। इंडिकेटर यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे देखेंगे भाई कैमरा दिया गया है, 360 डिग्री कैमरा आता है इस वर्जन में, तो वो भी आपको देखने को मिलेगा। और नीचे बात करें नहीं भाई, नीचे कोई भी एक्स्ट्रा लाइट नहीं है। हम एक्सपेक्ट करते हैं पेडल लैंप होगा, पेडल लैंप नहीं है। कर्व जो है भाई यहाँ पे मेंशन किया गया है, काफ़ी काफ़ी अच्छा लग रहा है। व्हाइट कलर में कुल मिला के गाड़ी बहुत ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है। रूफ का बात करें तो यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि ये जो है पियानो ब्लैक में दिया गया है और कॉन्ट्रास्ट लग रहा है, मतलब डीटी है ये गाड़ी, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। आ जाइए पीछे दिखा देते हैं और क्या दिया गया है। तो गाइज अब जो बात करते हैं रेयर प्रोफाइल को लेकर, अब देखिए कर्व ईवी तो नहीं है, ये नॉर्मल कर्व है, तो इसमें थोड़ा बहुत चेंजेस आपको ईवी के कंपैरिजन में देखने को आएगा, पर लुक काफ़ी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। यहाँ पे देख सकते हो आप कनेक्टेड जो है आपको लाइट दिया गया है जो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। साथ ही में यहाँ पे आप देखोगे तो हाई माउंटेड स्टॉप लैम्प जो है भाई वो यहाँ पे दिया गया है। अब हाँ, tata का टू डी लोगो, यहाँ पे आपको एक कैमरा भी देखने को मिल जाएगा, मतलब रिवर्सिंग कैमरा यहाँ पे दिया गया है। कर्व यहाँ पे लिखा गया है। कुल मिला के लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। और हाँ एक चीज़ है, अगर आप जो है यहाँ पे वॉश एंड वाइपर ढूंढ रहे हो भाई वो नहीं आने वाला है। इसका भी एक रीज़न है, चलिए उसमें बता देंगे। पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको डीफ्रॉगर देखने को मिलेगा, वहाँ पे आपको शार्क फिन एंटेना भी दिया गया और छोटा छोटा आपको जो है स्पॉइलर जैसा इंसर्ट भी दिया गया है। तो बात हो जाता है कि क्यों यहाँ पे जो है वॉश एंड वाइपर नहीं दिया गया है। देखिए इसका जो डिज़ाइन है वो है कूपे डिज़ाइन, जो मतलब स्लोप बैक हो रहा है। तो इसका प्रोफाइल कुछ ऐसा बनाया गया है कि पानी जो है यहाँ पे कलेक्ट होने ही नहीं वाला है, तो आपको वॉश एंड वाइपर का कोई भी ज़रूरत नहीं है। हवा ऐसे डिज़ाइन किया गया जो ऐसे पानी जो है यहाँ से निकाल देगा, इसीलिए जो है यहाँ पे वॉश एंड वाइपर देखने को आपको नहीं मिलेगा। पीछे बात करें तो यहाँ पे भी आपको जो है सिर्फ दो ही पार्किंग सेंसर देखने को मिलेगा। भाई चार पार्किंग सेंसर किसी भी जगह पे नहीं है, चाहे वो सामने हो या फिर पीछे, कहीं पे भी नहीं देखने को मिलेगा। बूट ओपन करने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं, अगर आप जो है यहाँ पे पावर असिस्टेड जो है टेल बूट का एक्सपेक्ट कर रहे हो तो भाई वो चीज़ मिलने वाला नहीं है आपको। उसका एक रीज़न भी है। ये वेरिएंट जो हमारे पास है, जैसे मैंने कहा था ये Accomplished का बेस वेरिएंट है, पर अगर आप Accomplished का टॉप वेरिएंट पे जाओगे जिसमें आपको एडैस देखने को मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ उसी में जो है पावर असिस्टेड टेल बूट आपको देखने को मिलेगा, पर इसमें जो है वो नहीं है। पर हाँ हाइड्रोलिक स्टड्स आपको देखने को जरूर मिल जाएगा। बूट स्पेस का अगर बात चल रहा है, अब तो एक बार स्पेस देखो, 500 लीटर का स्पेस है। और अगर मैं सीधा सीधा शब्दों में कहूँ, पांच लोगों का लगेज किसी लंबे ट्रिप के लिए काफ़ी आराम से आने वाला है, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको, आराम से आप ले पाओगे। और यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है लगेज लैम्प भी दिया गया है। साथ ही में नीचे यहाँ पे आप देखोगे आपको जो है JBL का सब वूफर भी दिया गया है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिटेबल सीट भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पे एक छोटा सा एक पॉकेट दिया गया, चाहे तो इमरजेंसी में कुछ चीज़ चाहे तो रख पाओगे। स्पेयर व्हील का बात हो रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको जो है एक सिक्सटीन इंच का जो है व्हील दिया गया है। बाहर का व्हील एटीन इंच का है, पर यहाँ पे जो है आपको सिक्सटीन इंच का व्हील देखने को मिलेगा। ये नॉर्मल स्टील व्हील है, यहाँ पे एलॉय नहीं देता, कोई नहीं देता, तो यहाँ पे भी आपको नहीं देखने को मिलेगा। पार्शियल ट्रे दिया गया है जिसका साइज काफ़ी ज़्यादा है, तो आपको छोटा मोटा हैंडी चीज़ अगर रखना है तो यहाँ पे भी आप बिल्कुल रख पाओगे। ये अच्छा चीज़ दिया गया है। और हाँ एक चीज़ कहना पड़ेगा, यहाँ पे ये पूरा हिस्सा जो है प्रॉपर कवर किया गया है, कुछ भी चीज़ आपको एक्सपोज देखने को नहीं मिलेगा। भाई मैं एक चीज़ कहूँगा, tata से इतना अच्छा फिट एंड क्वालिटी पहली बार में कम से कम मैंने तो एक्सपेक्ट नहीं किया था। लोग कहेंगे अभी भी ये बाकी है वो बाकी है, बाकी रहेगा, पर काम कर रहे हैं, इंप्रूव हो रहा है, वो चीज़ आपको बिल्कुल देखने में लग जाएगा कि हाँ भाई इंप्रूवमेंट में ज़रूर दिया गया है। अब इतना सारा बात हो गया बूट को लेके, तो चलिए भी बात कर लेते हैं सीट को लेके। अभी जो है गाड़ी के अंदर क्या क्या चीज़ है उसके बारे में बात करेंगे, पर उसके पहले आपको चाबी दिखा दे। tata से जो है ये नया नवेला चाबी आया है, काफ़ी अच्छा है। चार बटन दिया गया है, lock, unlock, follow me headlamp और बूट रिलीज के लिए। तो ये चाबी जो है काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और पीछे देखें ना तो tata का लोगो भी जो है आपको देखने को मिल जाएगा। चाबी को फिलहाल जो है अंदर रख देते हैं, बात करते हैं क्या क्या दिया गया है। तो देखिए दरवाज़ा जो है जैसे मैंने कहा था काफ़ी अच्छा है, वाइड है। यहाँ पे आपको जो है क्रोम स्ट्रिप जो है प्रॉपर पूरा गाड़ी पे रन कर रहा है। पर अगर आप रूफ रेल ढूंढ रहे हो भाई वो किसी भी वेरिएंट में नहीं, ये कूपे एसयूवी है, पर कूपे भी है, सिर्फ एसयूवी नहीं है जिसको इसको जो है वो चीज़ चाहिए नहीं चाहिए। अब दरवाज़ा ओपन करेंगे उसके पहले मैं जो है गाड़ी को एक बार अनलॉक कर लेता हूं तो आपको दिखाने में अच्छा रहेगा कि भाई क्या क्या चीज़ें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देखोगे, पास आ जाओ, यहाँ पे जो है हैंडल जो है वो फ्लिप टाइप दिया गया। मतलब ये हैंडल जो है हमने सबसे पहले टेस्ला में देखा था, उसके बाद इंडियन का ब्रांड का बात करें तो महिंद्रा 700 में भी जो है हमने ये सही स्टाइल देखा था। अभी जो है हमारा कर्व में भी दिया गया है। यहाँ पे एक लैंप भी जलने वाला है जो अगर आप लॉक करके यहाँ पे जो है आपको लाइट भी इल्यूमिनेशन होने वाला है। साथ में यहाँ पे जो है आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया गया है। ये चीज़ जो है चारों दरवाजे में है, जो आप जो है अंधेरे में इसको ढूंढने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ये पूरा फ्लश स्टाइल है, तो एरोडायनेमिक को भी थोड़ा बहुत नहीं थोड़ा सा तो आपको हेल्प होने वाला है। साथ ही में लुक्स जो है वो मेनली इसका पॉइंट दिया गया है, लुक्स को एनहेंस करने के लिए वो चीज़ किया गया है। अब जो है सामने का दरवाज़ा पहले ओपन करते हैं, आपको दिखाते हैं कैसा दिया गया है यहाँ पे पैनल। अब देखिए ये जो पैनल देख रहे हैं आप, ये प्रॉपर पैनल। अब मैं ये नहीं कहूँगा भाई ये जो है ऑल न्यू पैनल है। अगर आपने नेक्सॉन देखा है, नेक्सॉन का जो नया अपडेट है सीधा कॉपी पेस्ट किया गया है, पर मटेरियल जो है काफ़ी अच्छा इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे देख सकते हो आपको जो है एक वाइन कलर देखने को मिलेगा, ये सॉफ्टेस्ट मटेरियल है। यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक एलिमेंट भी देखने को मिल जाएगा। चारों विंडो का पावर विंडो बटन दिया गया है, साथ में जो है पानी रखने का जगह जेबीएल का स्पीकर दिया गया है। यहाँ पे ट्विटर भी पोजीशन है और आउटसाइड रेयरव्यू मिरर एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे दिया गया है बटन, साथ में इसको जो फोल्ड भी आप कर पाओगे। अब ड्राइवर साइड का जो सीट है उसका बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। भाई ये एट वे इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल है। साथ में यहाँ पे जो बटन दिया गया इससे जो है वेंटिलेशन कर पाएंगे। लेदर राइट प्रॉपर सीट है और सीट भी जो है आपको ये वाइन कलर में ही देखने को मिल जाएगा। सीट पे बैठेंगे तो सीट जो है एक बकेट स्टाइल का सीट है, तो आपको जो है ग्रिप करके रखने वाला है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगने वाला है ये चीज़। साथ में बात करें तो यहाँ पे मतलब इंटीरियर पे भी जो है इसका भरपूर इस्तेमाल किया गया है लेदर रैप का। तो यहाँ पे भी जो है आप
Fuel level is low.
Please check.
यहाँ पे भी जो है आपको लेदर रैप देखने को मिलेगा और ये फिनिश जो है भाई काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में और फील में भी अच्छा लग रहा है। स्टीयरिंग भी लेदर रैप है, पर हाँ इसमें जो है आपको डुअल टोन देखने को मिलेगा ब्लैक के साथ वाइन कलर का। और यही सेम चीज़ और सेम स्टीयरिंग व्हील जो हमने सफारी में भी देखा था, ऐसा ही दिया गया था, अच्छा लग रहा है। अब इसका एडजस्टमेंट का बात हो रहा है तो यहाँ पे जो है हमें सिर्फ टिल्ट होने वाला है, पर टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट नहीं दिया गया है। लाइट की यूनिट का बात करें तो इस तरफ जो लाइट का स्टॉक है इसमें जो है आपको ऑटो देखने को मिलेगा, वॉश एंड वाइपर में भी आपको ऑटो दिया गया है। साथ में स्टीयरिंग व्हील के ऊपर टाटा का जैसे नया इल्यूमिनेटेड लोगो है वो दिया गया है। इस तरफ का जो भी बटन है उससे आप म्यूजिक कंट्रोल कर पाओगे। इस तरफ का जो भी बटन है उसमें ये वाला हिस्सा है आप जो है क्रूज कंट्रोल सेट कर पाएंगे। और यहाँ पे जो छोटा सा बटन का पैनल है इससे आप ये टेन इंच का जो है एम आई डी भी कंट्रोल कर पाएंगे। और हाँ, ये फुल डिजिटल क्लस्टर दिया गया जो काफ़ी अच्छा दिया गया। टेन इंच का जो है म्यूजिक सिस्टम भी देखने को मिलेगा। हाँ, ये टेन नहीं टेन पॉइंट टू फाइव इंच है, वही म्यूजिक सिस्टम देखने को मिलेगा। नीचे बात करें तो यहाँ पे हमें ऑटो एसी देखने को मिल रहा है, थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा का बटन डायरेक्ट दिया गया है, हिल डिसेंट कंट्रोल भी हमें देखने को मिलेगा और बाकी सारा बटन जो भी वैल्यूएबल है वो सब चीज़ दिया गया है। नीचे बात करें तो यहाँ पे हमें एक टाइप ए का पॉइंट है, टाइप सी है और एक ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिलेगा। भाई सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स यहाँ पे दिया गया है। साथ ही में जैसे हमें पता है हर एक टाटा में होता है सिटी, इको और स्पोर्ट मोड, वो भी दिया गया है। वायरलेस चार्जिंग पैड जो है वो भी हमें देखने को मिलेगा। चाबी एक बार और आपको दिखा देता है भाई, देख लो चाबी जो है काफ़ी ज़्यादा शानदार दिया गया है। हैंड ब्रेक यहाँ पे मिल जाएगा आपको, आर्मरेस्ट दिया गया है, पर आर्मरेस्ट जो है स्लाइड आउट तो नहीं होगा, पर नीचे इसका काफ़ी डिसेंट आपको एक स्पेस भी देखने को मिल जाएगा। बात करें मिरर को लेकर तो यहाँ पे हमें जो मिरर दिया गया है उसमें आपको मैनुअल डे नाइट करना है। हाँ भाई, ऑटोक्रोमेटिक नहीं है और लाइट जो है वो हमें जो है एलईडी ही देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हो आपको सनरूफ भी देखने को मिलेगा। भाई बड़ा साइज का पैनोरामिक सनरूफ दिया गया है जो बहुत बहुत ज़्यादा प्रीमियम लग रहा है, आप देख ही सकते हो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है। ब्लाइंड ओपन किया गया है, पर हाँ अगर आप चाहते हो इसको ओपन करके बाहर भी जा सकते हो, जो मैं सीधा सीधा कहूँगा मत करो, बहुत ज़्यादा डेंजरस है। पर हाँ एक चीज़ और है कि पैसेंजर जो सीट है उसमें भी आपको हाइट एडजस्टमेंट मिलने वाला है, पर वो मैनुअल हाइट एडजस्टमेंट है, इलेक्ट्रॉनिक नहीं आने वाला है, मैनुअल मिल जाएगा आपको एडजस्टमेंट के लिए। साथ ही में अभी जो है चलते हैं पीछे की सीट में, दिखाते हैं वहाँ पे चीज़ें क्या है, क्योंकि भाई बहुत सारी चीज़ें हैं उसमें भी। तो अब दरवाज़ा ओपन करेंगे तो मम्मी पापा दादा दादी किसी को भी चढ़ने उतरने में दिक्कत नहीं होगा, ये लाइन मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि गाड़ी का फ्लोर जो है काफ़ी ज़्यादा रेज्ड है। अब रेज्ड होना ही है, इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस भी करीब 200 मिलीमीटर के ऊपर है, तो थोड़ा बहुत दिक्कत तो भाई होने वाला है, एडजस्ट करना पड़ेगा थोड़ा सा। और कितना है तो अब देख ही सकते हो कि स्पेस जो है भाई काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, स्पेस लेके कोई भी दिक्कत नहीं है। अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे भी लेदर सीट हमें देखने को मिल रहा है। दरवाज़ा का पैनल में भी जो है सॉफ्टेस्ट मटेरियल दिया गया है। और मैं बात करूँ, हाँ यहाँ पे जो है आपको एक छोटा सा हुक दे, देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको एलईडी लाइट दिया गया है, मतलब रीडिंग लैम्प भी दिया गया है। और हाँ यहाँ पे आप देख सकते हो, आ जाओ अंदर, यहाँ पे जो है आपको रेयर एसी वेंट देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी एक टाइप ए टाइप सी का चार्जिंग पॉइंट दिया गया है। ये सीट पे जो है आपको एक आर्मरेस्ट मिलने वाला है कप होल्डर के साथ। और क्या है तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे ना तो यहाँ पे दो दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट हमें देखने को मिल रहा है। तीन लोगों के लिए अलग सा थ्री पॉइंट सीट बेल्ट दिया गया है।
अब जैसे आप Accomplished वेरिएंट ले रहे हो तो एक चीज़ खास भी देखने को मिलेगा आपको, ये जो सीट है इसको आप रिक्लाइन एक्शन भी कर पाओगे, उसका भी प्रोविजन दिया गया है सिर्फ इसमें Accomplished से ही। इसको यहाँ पे एक बटन, इसको आप प्रेस करके सीट को आगे लेके आ सकते हो इतना तक, और भी आप जो है इतना तक ये रिक्लाइन होने वाला है, मतलब टू स्टेज रिक्लाइन ये सीट होने वाला है। तो पीछे जितना कुछ था वो तो मैंने कवर कर दिया, पीछे और कुछ है नहीं। तो आ जाते हैं सामने और करते हैं जो है इस वीडियो को कंक्लूड। अब जो है इंजन के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या इंजन दिया गया है, कौन सा ऑप्शन आपको मिलने वाला है। पहले जो है इंजन ओपन करके आपको इंजन जो है चेकआउट करवा देते हैं कैसा इंजन है। तो यहाँ पे आप आ जाएंगे ना तो मेरे साथ, तो मैं आपको इंजन और अच्छे से दिखा पाऊंगा। पहली बात है यहाँ पे हमें जो है पेट्रोल इंजन देखने को मिल रहा है, इसे कहा जाता है रेवोट्रॉन इंजन। यहाँ पे देख सकते हो प्रॉपर इंसुलेशन का इस्तेमाल किया गया है। अब रेवोट्रॉन इंजन के साथ और क्या दिया गया है, देखिए यहाँ पे हमें तीन इंजन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है अगर आप कर्व लेना चाहते हो। एक है 1.2 लीटर रेवोट्रॉन इंजन, दूसरा है 1.2 लीटर हाइपरट्रॉन इंजन, थर्ड है 1.5 लीटर डीजल इंजन जिसे कहा जाता है, कहा जाता है क्रायोटेक इंजन। अभी पावर फिगर्स का बात करें तो ये जो इंजन है हमारे पास 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन इंजन, इससे जो है प्रोड्यूस करने वाला है 120 पीएस का पावर और 170 न्यूटन मीटर टॉर्क। साथ ही में जो हाइपरट्रॉन इंजन है वो भी 1.2 है, वो भी टर्बो चार्ज है, पर वो जो है TGDI है, जिसके वजह से वो 125 bhp power और 225 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है। काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन है। डीजल का बात करें तो 110 bhp का पावर और 250 न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करने वाला है। ये इंजन के साथ जो है अगर आप चाहते हो मैनुअल वो भी ऑप्शन है, अगर आप ऑटोमेटिक चाहते हो तो वो भी मिलने वाला है। अब कर्व के साथ कुछ खास है, फर्स्ट इंजन है इस सेगमेंट में जिसमें डीजल में आपको जो है 7 स्पीड का डीसीटी मिलने वाला है पेट्रोल के साथ। और अगर बात हो रहा है कि स्पेसिफिकेशन, तो Accomplished में जो है आपको मैनुअल आने वाला है, ऑटोमेटिक मतलब 7 स्पीड डीसी भी मिलने वाला है। साथ ही में एक चीज़ और है कि आप जो है 7 स्पीड डीसीटी लेना चाहते हो TGDI engine के साथ, तो वो ऑप्शन जो है आपको सिर्फ क्रिएटिव प्लस से ही स्टार्ट होने वाला है। उसके नीचे जो है आपको 1.2 लीटर का जो है हाइपरट्रॉन इंजन नहीं मिलने वाला है और इस वेरिएंट में आपको हाइपरट्रॉन इंजन मिल जाएगा। आप चाहते हो मैनुअल के साथ मिल जाएगा, अगर आप सिर्फ डीसीटी के साथ चाहते हो तो वो भी मिलने वाला है। अब प्राइस को लेकर बात हो जाए तो देखिए ये जो इंजन है और ये जो गाड़ी है हमारे पास जो है Accomplished S 1.2, तो इसका जो है एक शोरूम प्राइस का बात करें तो इसका जो प्राइस है वो है फोर्टीन लाख सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़। अब प्राइस का बात मैंने बोल दिया फोर्टीन लाख सेवेंटी थाउजेंड, तो आप समझ जाओ कि 15 लाख के नीचे अगर आपका एक शोरूम बजट है तो ये गाड़ी जो है आपको हर एक जगह से कंप्लीट लगने वाला है, कुछ भी मिसिंग नहीं है। आप बिल्कुल एक इसको जो है लेके घर में बिल्कुल मजे कर पाओगे। पावर का बात जैसे मैंने बताया था आपको काफ़ी ज़्यादा पावरफुल इंजन है, तो पावर को लेके भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। माइलेज का अगर बात हो रहा है तो ये 1.2 लीटर का जो इंजन है इससे जो है आपको, अ, सिटी में ड्राइव करोगे कुछ थर्टीन के आसपास माइलेज आने वाला है। वहीं पे अगर आप हाईवे पे लेके जाते हो सेवनटीन एटीन तो आराम से आने वाला है। पर हाँ, ये फिगर जो है मैं नॉर्मल ड्राइविंग के लिए बता रहा हूँ। अगर आप इसको जो है एकदम पागल की तरह चलाओगे तो माइलेज बिल्कुल बिल्कुल गिरने वाला है। और एक वारंटी का ही बात हो रहा है, थ्री तीन साल और एक लाख किलोमीटर का स्टैंडर्ड वारंटी जैसे tata में आता है वो सब आपको मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो में और तो कुछ नहीं है, जितना कुछ था डिटेल्स में जितना था मैंने उतना बता दिया। पर हाँ, एक चीज़ में छूट गया मुझसे बताने के लिए, तो वो चीज़ आ जाइए दिखा देते हैं। देखिए रेयर का जो व्हील है इसमें आपको जो है डिस्क ब्रेक देखने को नहीं मिला। रीज़न है कि ये जो है 1.2 लीटर का नॉर्मल टर्बोचार्ज इंजन है। अगर आप टीजीडीआई पे जाओगे या फिर डीजल पे जाओगे तो आपको जो है रेयर डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएगा। साथ ही में ऑटो होल्ड भी मिलने वाला है अगर ये भी Accomplished के साथ जाते हो तो। चलिए वीडियो को रखते हैं यहीं तक, मिलते हैं आपके साथ एक और नया वीडियो में। तब तक अगर गाड़ी चला रहे हैं तो सीट बेल्ट जरूर लगाइए, बाइक चला रहे हैं तो हेलमेट जरूर पहनिए, सेफ रहिए। Thank you.